शुरुआत वहां पर जाके नहीं होती, शुरुआत यहां से होती है। यह बात याद रखना, आपने जीरो से शुरुआत करनी होती है। तुम स्टार्टिंग में अपोस्टल बनना चाहते हो, तुम स्टार्टिंग में प्रॉफिट बनना चाहते हो। इन नामों की कीमत, इन नामों का महत्व पता है? तेल और पानी बेचना चाह रहे हो उसके बाद ये 1515 की बात है। ये वो वाले Martin Luther नहीं है जो अमेरिका में जिन्होंने ब्लैक जो थे उनकी राइट्स के लिए प्रोटेस्ट किया था, नहीं, ये Martin Luther वो हैं जो एक कैथोलिक प्रीस्ट थे और Catholic Church उस वक्त पूरी तरीके से करप्ट हो चुका था। आपको पता है ये बात, क्या हो चुका था? और Martin Luther प्रोटेस्टेंट मूवमेंट लेकर आए थे। उन्होंने क्योंकि क्या किया था, बोलो प्रोटेस्ट। उस वक्त Catholic Church, सुनिए, सताव हो रहा है, हम सब मसीह एक साथ हैं, बट जो हमारी अंदर की कमियां हैं मसीहत के अंदर, उसे हमें डिस्कस भी करना है और सुधारना भी है। इसमें कोई ऑफेंड हो रहा है होता रहे, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। हमें एक दूसरे की गलतियों को समझना है, सीखना है, सुधारना है, उस पर काम करना है, तभी मसीह की जो देह है, मसीह की जो दुल्हन है, तभी वो बगैर दाग झुर्री, बगैर कलंक और बगैर झुर्री की बन पाएगी। बोलो आमीन। Martin Luther को पता चल रहा था कि जो Corruption बढ़ रहा है कहां पर, रोमन Catholic Church में। और हद तब हो गई जब पोप की तरफ से टिकट टू हेवन बेचा जाता था। क्या बेचा जाता था? एक लेटर होता था जिसको पार्डन लेटर बोलते थे। क्या बोलते थे? बोलो पार्डन लेटर। और इस लेटर पे पोप की मोहर होती थी और इस लेटर की मार्केटिंग करने वाला बाकायदा एक बंदा हुआ करता था, उसका नाम टेट्जेल हुआ करता था। जब वो शहरों में आता था, पूरे जर्मनी में ये लेटर्स बेचे जा रहे हैं। उस वक्त जब Martin Luther को यह पता चला, वो गुस्से से पागल हो गया और उसने कहा, जिस दिन ये मेरे शहर में आ गया इसे मैं लात मार के भगाऊंगा। बाकायदा जब टेट्जेल आया करता था तो एक पूरी रैली, एक जुलूस से निकाला जाता था। टेट्जेल का पूरा का पूरा जो अपीयरेंस होता था वो पोप की तरह होता था। बाकायदा उसके आगे बिशप चल रहे हैं, पास्टर्स चल रहे हैं, फादर्स चल रहे हैं, नन्स चल रही हैं। मार्केटिंग में अव्वल नंबर का था टेट्जेल। तुमने जो भी पाप किए हैं, करे हैं, पास्ट में, प्रेजेंट में और जो फ्यूचर में करोगे, उसकी वजह से तुम नरक की आग में जलोगे। सोचो और सुनो आज उन अपने रिश्तेदारों की चीखती हुई आवाजें जो नरक से चीख चीख के बोल रही हैं हमें बचा लो। वो इस तरीके से मार्केटिंग करते थे। कह रहा क्या अगर तुम इस नरक की आग से बचना चाहते हो तो तुम आज ये स्पेशल पार्डन लेटर, ये टिकट टू हेवन खरीद लो, जिससे तुम सीधे कहां जाओगे, चाहे तुमने कोई भी गुनाह और अपराध किया हो, सीधे कहां जाओगे? वाह।
Martin Luther ने कहा लटका है मेरा। Praise the Lord. Martin Luther ने आग लगा दी। उसने कहा इस टिकट से हम जाएंगे हेवन, तो यीशु काय के लिए आए थे? यीशु काय के लिए आए थे? Bible उस वक्त हर घर में नहीं होती थी, सिर्फ main ministers, pastors, deacons, fathers, priest जो होते थे, मॉन्क्स जो होते थे, उन्हीं के पास होती थी। उसका पूरा पूरा फायदा उठाया पोप ने, और जैसा वो लोग बोलते थे वैसे वो करते थे और अपने मनमानी कर रहे थे। Martin Luther ने कहा मैं छोड़ूंगा नहीं। उसने 95 ऐसे थेसिस, ऐसे पॉइंट्स तैयार करे और उसने उससे बाहर चर्च गेट पे लगा दिया और उसने कहा ये 95 पॉइंट्स ऐसे हैं, ये 95 ऐसी बातें हैं जो रोमन Catholic Church Bible के अगेंस्ट करता है, जो Bible करने को मना करती है। उन लेटर्स को पढ़ने के बाद पूरे रोम में आग लग गई। Martin Luther की इतनी खिलाफत हो गई, उस वक्त जो पोप के खिलाफ बोलता था सीधे उससे जिंदा जला दिया जाता था। इतना याद रखो, इतना जज्बा है, ऐसे होते हैं अपोस्टल। है इतना जज्बा, तब अपने आप अपने नाम के आगे अपोस्टल लिखने की क्या रखना, हिम्मत रखना। सीधे उस वक्त जो नंबर 1 दुनिया की ताकत था ना, पावर, सीधे उससे पंगा था Martin Luther का। पोप, सिर्फ उसकी एक उंगली काफी थी उसे आग में जलाने के लिए, जिंदा। उसने कहा गया तू कभी भी मर जाएगा, तेरा काम कभी भी हो जाएगा। उसने कहा मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा इस Corruption को। लगा दी उसने आग। Bible खोल खोल के पढ़ा, देखो Bible में यह लिखा है। एक ही दिन में उसका वो 95 पॉइंट्स वाले जो थेसिस थे वो उसकी तो प्रिंटिंग मशीन की क्या लग गई, क्या कहते हैं, एक लॉटरी लग गई। पूरे के पूरे उस वक्त उसने उन लेटर्स को जर्मनी में फैला दिया। लोगों में आग लग गई। हम ये करते हैं, ऐसे 95 बातें हम लोग फॉलो करते हैं जो Bible में मना है और हम करते हैं। और तब आया प्रोटेस्टेंट मूवमेंट। क्या आया? क्या आया? प्रोटेस्टेंट मूवमेंट का मतलब है, प्रोटेस्ट का मतलब होता है खिलाफत करने वाले, विरोध करने वाले। Martin Luther ने खिलाफत करी थी उस वक्त जो Corruption था, क्या कह रहा हूं मैं, इतना करप्ट हो चुका था, उसे जान से मारने की धमकी दी। वो बिल्कुल तलवार की धार पे चल रहा था। Martin Luther ऐसा था। रिस्क टेकर होते हैं अपोस्टल्स, इस बात को याद रखना। ये नाम इतने हल्के कर दिए इन अंत के दिनों में, इन आखिर दिनों में, कि हर कोई अपने नाम के आगे अपोस्टल और प्रॉफिट लगा रहा है। मैं कौन हूं? हां जी मैं भी फलाना अपोस्टल हूं। मैं कौन हूं? मैं फलाना कौन हूं? प्रॉफिट हूं।
है इतनी बड़ी रिस्क लेने की ताकत? दुनिया को बदलने की रखते हो कुवत? यह बात याद रख लेना। Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. अरे प्रेज the Lord, hallelujah. आग लगा दी उसने और तब आया प्रोटेस्टेंट मूवमेंट। आमीन। बोलो, मेजें पलट दी उसने। यीशु ने भी पलटी थी ना कोड़ा बना के, मेरे पिता के घर को तुमने डाकुओं की। इधर Martin Luther ने पलट दी मेजें। अब फर्क इतना है, गौर से सुनो, अब फर्क इतना है, उस वक्त Catholic Church में Corruption था, आज Pentecostal Church में Corruption आ गया है। क्या आ गया है? तुम लोग परमेश्वर की महिमा को पास्टर्स को देते हो, तुम लोग भी आज मूर्ति पूजा कर रहे हो, बस तुम्हारी मूर्तियां बदल गई हैं। अब वो मूर्ति तेल और पानी बदल गया है, इसी के अरे यीशु का लहू। यहां मेरठ में ना, उससे थोड़ा आगे सरदने का चर्च है, कैथलिक का बहुत बड़ा चर्च है, बहुत दूर दूर से लोग आते हैं, लाखों आते हैं। वहां बोतलें बिकती हैं और कह रहे होली वाटर बिकता, होली वाटर मिलता है यहां पर, होली वाटर। क्या कौन सा वाला बोलो? Holy water. कैसे होली कैसे? कह रही है माता मरियम की ऐसे होते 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 उनकी स्टेच्यू से आके गिर रहा है। मेरे को, मैंने कहा मुझे लगा पाइपलाइन सीधे स्वर्ग से आ रही होगी शायद, और वहां से गिर रहा होगा तो शायद इसलिए होली वाटर है। वो मूर्ति पे से गिर रहा है ना, इसलिए वो होली वाटर है। शर्म कर लो, Bible में कहां लिखा है? दूसरे लोग तो मूर्ति पूजा इसलिए कर रहे हैं, उन लोगों के पास व्यवस्था नहीं है, परमेश्वर का वचन नहीं है। तुम लोग तो उनसे ज्यादा बदतर हो। तुम लोग तो तब कर रहे हो जब तुम्हारे पास प्रभु का वचन है जो मना करता है मूर्ति पूजा के लिए, और तुम उसमें से गिरने वाले पानी को होली वाटर बोलते हो। अब मार्केटिंग का तरीका दूसरा बदल गया। एक बहन ने मुझसे बोला, ब्रदर मैं जिस कलीसिया जाती हूं मेरा दिल नहीं करता। क्यों? कह रही बहुत बिक्री हो रही है वहां पर। क्या बिक्री हो रही है? पंजाब की दो बड़ी सेवकाइयां हैं और दोनों में काफी लोग आते हैं, हजारों लाखों आते हैं। प्रभु करे कि वो दुगनी और तिगनी हो यीशु के नाम में, आमीन।
कई लोगों को मैंने देखा उनके लिए वीडियोस बनाते हुए सीधे उन्हें वो फॉल्स प्रॉफिट या फॉल्स अपोस्टल्स बोलते हैं। मैं इस बात पे यकीन नहीं रखता हूं। अगर वो ऐसा बोल रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं जो ऐसा बोल रहे हैं। सुन लो, कुछ कमियां हैं जिन्हें सुधारने की जरूरत है। अगर आप उन कमियों को सुधार दोगे तो आप अच्छा काम कर रहे हो। बोलो आमीन। क्योंकि उन सेवकाई के थ्रू प्रभु का वचन भी ज्यादा बढ़ रहा है पंजाब में, लोगों को तक जा रहा है। लेकिन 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 जंगली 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 बीज भी बो दिया गया है साथ ही साथ, और उस जंगली पौधों को तुम्हें उखाड़ने की जरूरत है। बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन, बोलो आमीन। बोलो, उन जंगली पौधों को उखाड़ने की जरूरत है जो बीज में बो दिए गए हैं। हमें वही करेक्शन करना है। मैं किसी सेवकाई और किसी सेवक के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन हां, जहां यह बुराई होगी वहां मुझे करेक्शन करना है। बोलो आमीन, प्रेज़ the Lord. अब हो क्या रहा है, मार्केटिंग दूसरी तरीके से हो रही है। मुझे पता चलता है, लोग बताते हैं, मीटिंग के बाद एक आवाज लगती है, अभिषेक का तेल यहां बिकता है, अभिषेक का तेल यहां बिकता है। कैसी? बोलो, अभिषेक का तेल। मेरे पास बच्ची आई दो बोतलें लेके अभी कुछ दिन पहले, भैया आपके लिए अभिषेक का तेल लाई हूं। मैंने कहा ओके। कह रही मैंने 200 रुपए का ये पानी खरीदा है और 200 रुपए का तेल खरीदा है। मैंने कहा बेटा ला दे, मुझे अभिषेक की बहुत जरूरत है। उसने मुझे लाके दिया। कह रही भैया भैया आप तेल इसी में और तेल डालते रहे, बढ़ता जाएगा। मैंने कहा अभिषेक भी बढ़ता जाएगा? कह रही हाँ अभिषेक भी बढ़ता जाएगा। मैंने कहा दे दे बेटा। Praise the Lord. अब अभिषेक के साबुन बिक रहे हैं, अब अभिषेक के पैन बिक रहे हैं, अब अभिषेक का पानी बिक रहा है और अब अभिषेक का तेल बिक रहा है। और ये गलत इंटरप्रिटेशन मत करना मेरी बात का, ये बात सुनो। अभिषेक अनॉइंटिंग किसी भी चीज के थ्रू फ्लो हो सकती है, मैं भी जानता हूं, रुमाल के थ्रू, पानी के थ्रू, तेल के थ्रू। पर क्या अभिषेक बेचा जा सकता है? क्या प्रभु के आत्मा की सामर्थ्य बेची जा सकती है? बेची जा सकती है? नहीं बेची जा सकती, पर आज बेची जा रही है और बहुत बेहतरीन मार्केटिंग चल रही है उसकी। Praise the Lord. क्या चल रही है? बहुत अच्छी मार्केटिंग। गवाही दो तो बताना कि अभिषेक के तेल से ठीक हुए हो, उतनी बोतलें बिकेंगी।
Praise the Lord. इसी काम को करने का मतलब तुम क्या समझ रहे हो? प्रॉफिट और अपोस्टल, हमें भी सक्सेस मिल जाएगा। पास्टर का बिजनेस करना गलत नहीं है, अगर उसे प्रभु ने रखा है कि वो मल्टीपल, उसके पास अर्निंग की सोर्स है, आमीन। अगर रखा है तो हर किसी के लिए नहीं हो सकता, ये प्रभु जानते हैं। अगर है उसकी कॉलिंग तो हो सकता है। प्रभु की सेवा तो हो रही है, लेकिन अब उसमें बहुत सारी गड़बड़ियां हो रही हैं। क्या हो रही हैं आपको पता है? ये मैं हटा रहा हूं प्लीज, ये मेरे को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर रहा है। Praise the Lord. प्रभु की सेवा तो हो रही है, बड़ी गड़बड़ियों के साथ हो रही है। बोलो आमीन। सुन लीजिएगा गौर से जो मैं कह रहा हूं। हालेलुया। बोलो, सेवा हो रही है पर गड़बड़ी के साथ हो रही है। सेवा के पता है, मैं इस वक्त क्रिश्चियनिटी का कोई नहीं कर लीजिए, पानी अगर निकाल सकते हैं ग्लास में तो निकाल दीजिएगा प्लीज। प्रॉफिट अपने बिशप अपने पास्टर का नाम ज्यादा लेते हो और तुम उसके दीवाने ज्यादा हो, तुम उन्हें आइडलाइज करते हो। यीशु का तो भूले भटके ले लिया, एक बार तो ले लिया, तुमसे तो उन्हीं का भूत नहीं उतर रहा है तुम्हारे दिमाग से। Praise the Lord. यीशु की महिमा तुम उन्हें दे रहे हो। और तीसरी बुराई मैंने आपको बता दी है, मैं फलाना अपोस्टल, मैं ढिमकाना अपोस्टल। ये ड्रामा बंद कीजिए प्लीज। प्रभु की सेवा करना चाहते हैं, जीरो से शुरुआत कीजिए और उसके बाद देखो प्रभु करे कि तुम्हें ही प्रभु प्रेरित की तरह इस्तेमाल करे और प्रेरित और रसूलों वाला अभिषेक दे। बट किसी चीज को जबरदस्ती टैग मत लगाओ। फल आएंगे, पता चल जाएगा पेड़ किस चीज का है। आमीन। पास्टर के लिए बुलाए गए हो, फल दिख जाएंगे। इवेंजलिस्ट के लिए बुलाए गए हो, फल दिख जाएंगे। टीचर के लिए बुलाए गए हो, फल दिख जाएंगे। प्रॉफिट होने के लिए बुलाए गए हो, फल दिख जाएंगे। और अपोस्टल होने के लिए बुलाए गए हो तो बोलो आमीन।